CBDT ने इनकम टैक्स से जुड़े एनुअल इंफॉर्मेशन स्टेटमेंट में कुछ नए बदलाव किए हैं। इससे अब टैक्स पेयर अपने करेक्शन रिक्वेस्ट के स्टेटस को चेक कर सकेंगे। AIS को कई सूचना स्रोतों से प्राप्त वित्तीय आंकड़ों के आधार पर तैयार किया जाता है। CBDT ने अब टैक्स पेयर को AIS में दिखने वाले प्रत्येक लेन देन पर अपनी प्रतिक्रिया देने की सुविधा दी है। सर, इस CBDT के नए बदलाव को कैसे समझा जाए, क्या कुछ है इसमें?
ये खबर भी समझने जैसी है। आर्ट एक एनुअल इंफॉर्मेशन रिटर्न सिस्टम है जो आपको अपना टैक्स रिटर्न भरते समय समय उस सिस्टम का हिस्सा बनना पड़ता है। CBDT ने पूरे देश में अलग अलग स्रोतों से सूचनाएँ जुटाने का एक नेटवर्क बनाया है। जहाँ जहाँ आपने पैन का इस्तेमाल करके आप कोई खर्च करते हैं, कोई निवेश करते हैं, कुछ खरीदते हैं, वहाँ वो सारी सूचनाएँ CBDT के पास आती हैं और फिर उसके बाद आपके पैन नंबर के आधार पर आपके एक auto populated annual information return में दर्ज हो जाती हैं। तो जब आप ऑनलाइन रिटर्न भरने जाते हैं तो रिटर्न फॉर्म आपको दिखाई देता है। अभी तक की व्यवस्था में टैक्स पेयर्स को उसमें बदलाव करने की, उस पर उसे वेरीफाई करने की, उसे चेंज करने की, उस पर सवाल उठाने की छूट नहीं होती थी। लेकिन अब नई व्यवस्था के तहत CBDT और वित्त मंत्रालय ने यह तय किया है कि इनकम टैक्स रिटर्न भरने से पहले वो अगर कोई टैक्स पेयर चाहेगा तो ऑटो पॉपुलेटेड फॉर्म में जो एनुअल इंफॉर्मेशन रिटर्न में सूचनाएँ दी गई हैं उन पर उनको वेरीफाई कर सकेगा, उन्हें ठीक कर सकेगा और उनके करेक्शन की बात भी कर सकेगा। फिलहाल इस समय बैंकों से, म्यूचुअल फंड से, रजिस्ट्री ऑफिस से, क्रेडिट कार्ड से और रिटेल ट्रांजैक्शन से, इन पाँच छः जगहों से फिनेंशियल डेटा कलेक्ट किया जाता है और उससे इस, उसको इस चीज़ से मैच किया जाता है कि जो आप रिटर्न भर रहे हैं अपनी कमाई का का उसके आधार पर वो डेटा उससे मैच कर रहा है, कहीं उससे मिसमैच में तो नहीं है।
जी चलिए, इस बीच सरकार ई-कॉमर्स कंपनियों के लिए कस्टमर रिव्यू के लिए गुणवत्ता मानदंडों को अनिवार्य बनाने पर विचार कर रही है। स्वैच्छिक प्रयास में अधिक सफलता न मिलते देख सरकार ने अब फर्जी समीक्षाओं पर लगाम कसने के लिए फैसला लिया है। सरकार ने एक साल पहले ई-कॉमर्स कंपनियों के लिए नए गुणवत्ता मानदंड जारी किए गए थे और पेड रिव्यू प्रकाशित करने से इन्हें रोक दिया गया था। बावजूद इसके ई-कॉमर्स प्लेटफॉर्म पर प्रोडक्ट्स और सर्विसेज के फर्जी रिव्यू अब भी सामने आ रहे हैं। सर, ये फेक रिव्यू को कैसे रोका जाएगा, क्या करेगी सरकार?
सरकार ये रोक नहीं पा रही है। जो ई-कॉमर्स कंपनियों की तरफ से जब आप कोई उत्पाद किसी वेबसाइट से, अमेज़न, फ्लिपकार्ट या कहीं से भी खरीदते हैं तो आम, आम आमतौर पर आप उसकी एक रेटिंग चेक करते हैं और उस रेटिंग के आधार पर वो वेबसाइट उन उत्पादों को वरीयता पर भी रखती है जिनके फाइव स्टार, फोर स्टार की रेटिंग होती है। और ठीक इसी तरह से नीचे रिव्यू दिए जाते हैं जिसमें हालांकि वेबसाइट की तरफ से या ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म की तरफ से विपुल ये क्लेम किया जाता है कि वास्तविक उपभोक्ता द्वारा दिया गया रिव्यू है, लेकिन वैसा होता नहीं है। और अब इस ये ये एक किस्म का डार्क पैटर्न है, क्योंकि रिव्यू देखकर और स्टार देखकर कोई भी व्यक्ति वो उत्पाद खरीदने का उत्सुक हो जाता है, फैसला लेता है, उसको इन्फ्लुएंस करता है कि लोगों ने अच्छा रिव्यू लिखा है तो उत्पाद अच्छा होगा। तो अब इसके लिए एक बार नए सिरे से, से सख्त कानून बनाने की बात कही जा रही है। इससे पहले तक ई-कॉमर्स कंपनियों के से कहा गया था कि वो स्वैच्छिक आधार पर एक आचार संहिता के तहत ये जो फर्जी रिव्यू डाले जा रहे हैं उत्पादों पर इन्हें हटा दें, लेकिन अब वैसा नहीं है। नई व्यवस्था में इन्हें बंद करने और इन और इस तरह के रिव्यू को रोकने के लिए सख्ती भी की जा सकती है और ई-कॉमर्स कंपनियों पर जुर्माना भी लग सकता है।